जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Kumar solutioN और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि चाहे यूट्यूब से हो या फिर कोई आप ब्लॉगर हो या फिर कोई आप पेज बनाए हो, वेबसाइट हो, कोई भी आपका इस टाइप का ऑनलाइन मार्केटिंग टाइप का काम है जिसमें AdSense इन्वॉल्व है, ओके, मीन्स गूगल का AdSense इन्वॉल्व है, तो आप उसमें कौन सा बैंक का account ऐड करोगे तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, ओके। तो वो मैं इसमें बात करने वाला हूँ क्योंकि मेरे साथ कुछ इशू हुआ था। मैं चार पांच बैंक का account डाला हूँ तो मुझे सब में पता है कि किसमें कितना पैसा कटता है, किसकी फैसिलिटी कितनी अच्छी है, तो वो मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं बता ही देता हूँ, क्लियर ही कर देता हूँ, मैं वीडियो खींचूंगा नहीं अधिक। सबसे अच्छा है एस बी आई, ठीक है ना। अगर आपका एस बी आई में account नहीं है तो account खुलवा लो, पर प्रायोरिटी दो कि एस बी आई में आपका हो जाए। एस बी आई में एट फर्स्ट तो आपका account खुल जाएगा ना, उसके बाद अगर मैनेजर से डायरेक्ट पूछोगे कि भाई आपका मीन्स swift code क्या है, तो वो हर ब्रांच का swift code नहीं होता। मीन्स अगर आपके गांव में बड़ा ब्रांच है तो हो सकता है, नहीं तो डिस्ट्रिक्ट लेवल का जो ब्रांच होगा, नहीं तो उसका जो आसपास का जो उसको फिनांस प्रोवाइड करवाता है ना, हेड ब्रांच होता है, उसके पास उसका होगा, ओके। तो एस बी आई में काफ़ी फ्रिक्वेंटली आपको ये आसानी से मिल जाएगा क्योंकि आपके नज़दीक में ही कोई बड़ा ब्रांच फिक्स होगा, होगा ही, तो वहाँ से आपको swift code मिल जाएगा आसानी से। और फिर और कुछ कोड डालना नहीं होता है, उसके बाद भी account नंबर सब सब कुछ डालना होता है, वो मैं अलग वीडियो में बना दूंगा क्या सब डालना होता है। अभी बात कर रहा हूँ स्टेट bank की। तो स्टेट bank का डालने से क्या फ़ायदा हुआ हमको कि इक्कीस तारीख को आपको मैसेज आता है कि AdSense का कि आपका पैसा जमा हो गया है। इक्कीस से लेकर छब्बीस तक का वो आपको टाइम देता है कि इस दिन के अंतर्गत आपका पैसा आ जाएगा, फाइव वर्किंग डे के अंतर्गत। लेकिन उसमें सैटरडे और संडे को छोड़ देता है क्योंकि AdSense का जो ऑफिस है सिंगापुर में, हालांकि वो ऑफिस वो संडे और सैटरडे को क्लोज रहता है, तो वो दोनों दिन बंद रहता है आपका। तो एस बी आई में क्या अच्छी बात है कि आपका तीन से चार दिन में पैसा भेज देगा, तीन से चार दिन में, बिना किसी फ़ोन कॉल, बिना किसी प्रॉब्लम के। लेकिन अगर आप वही दूसरे में डालते हो ना, जैसे कि अगर मैं यूनियन bank की बात करूं, यूनियन bank, उसमें क्या होगा, जितना बार पैसा आएगा फॉरेक्स डिपार्टमेंट की तरफ से आपको फ़ोन आएगा, यूनियन bank की तरफ से आपको फ़ोन आएगा, और पेमेंट लगाने में आपको पंद्रह से बीस दिन लगा देगा, कभी-कभी तो एक महीना भी लगा देगा। तो यूनियन bank के साथ मेरा काफ़ी गंदा एक्सपीरियंस रहा और मेरा उसमें भी पेमेंट आ जाता था क्योंकि मेरी उसमें थोड़ी जान पहचान थी, ठीक ना। मीन्स उसके जो जैसे रीजनल मैनेजर है वो सब मेरे जान पहचान का था, तब मुझे इतना दिक्कत हो रहा था कि ये मुझे पता था कि पैसा फंसेगा नहीं, पैसा आ जाएगा। लेकिन जिनका मान लो थोड़ा भी जान पहचान नहीं है, आप लोग कितना फ़ोन पे दौड़ोगे। मैं मीन्स एक स्टोरी बताता हूँ, मीन्स मुझे इतना बेकार लगा था। मीन्स झारखंड जमशेदपुर, ठीक ना, जमशेदपुर में रीजनल ब्रांच है। अगर आप बिहार, झारखंड या उत्तर प्रदेश के कुछ रीजन में आप बैंक में हो, यूनियन bank में कहीं आप account खुलवा रहे हो ना, तो उसका जो मेन ब्रांच है वो आता है जमशेदपुर में। तो मेरा पैसा आया था, मैं जमशेदपुर वाले को फ़ोन किया था कि मेरा पैसा आया, तो उसने क्या कहा कि नहीं आया है भाई साहब, मीन्स आप गूगल वाले से बात करो कि पैसा नहीं आया है। तो गूगल वाले से बात करना कितना मुश्किल है बताइए होगा आप लोगों को। तो उसे बस मेल होता है। तो मैंने कहा कि मैंने मेल किया है, वो बोल रहा है पैसा आ गया है, आप एक बार चेक कर लेते हैं। तो वो मुझे ऐसा रिप्लाई दिया, वो कहता है कि जैसे AdSense की बात आपने मान ली ना कि पैसा आ गया, वैसे ही मेरा ही बात मान लो कि नहीं आया है और दोबारा फ़ोन नहीं करना। समझ रहे हो? मीन्स एक तो मेरा पैसा अटका हुआ एक महीना हो गया था पैसे का और इस तरह का रिप्लाई आया था। तब मैं स्टेट bank में किया और स्टेट bank में मेरा काफ़ी फास्ट आ गया। तो यूनियन bank कभी ट्राई नहीं करना। उसके बाद कॉरपोरेट bank बताता हूँ। कॉरपोरेट bank गलती से भी नहीं करना। कॉरपोरेट हुआ, यूनियन हुआ, ये सेंट्रल bank ऑफ इंडिया जो है वो हुआ, ये सब कभी ट्राई नहीं करना। इसमें आपको दस दिन तो भूल ही जाओ, दस दिन तक तो पैसा नहीं आएगा। एक दो बार bank में फ़ोन करो तब आएगा पैसा। तो सबसे अच्छा है एसबीआई में आप पैसा देना। और कुछ कुछ इशू बताता हूँ। जो भी प्राइवेट सेक्टर bank है ना, चाहे अगर आप आई सी आई सी की बात करो, एच डी एफ सी की बात करो, यूनियन bank हालांकि प्राइवेट नहीं है, पर यूनियन bank की अगर मैं बात करूँ तो अगर आपका दस हज़ार रुपया आ रहा है ना, दस हज़ार, तो उसमें से ये आपको तीन सौ रुपया के आसपास काट लेगा, दो सौ पचासी, दो सौ सत्तर, इस सब के आसपास, मीन्स अप्रोक्स तीन सौ कह सकते हो, ढाई सौ से तीन सौ आपका ये कट कर देगा कि फॉरेक्स डिपार्टमेंट से पैसा आया है उसका चार्ज, कस्टम ड्यूटी कह लो, वो काटेगा। लेकिन एस बी आई में मेरा ग्यारह हज़ार पे ओनली फोर्टी फाइव रुपीज़ काटा। तो इस प्रोस्पेक्टिव से भी आपको ये अच्छा है। तो अधिक बैंकों का कंपैरिजन और उसका बुराई करने से अच्छा है कि आप स्टेट bank को प्रायोरिटी दो और स्टेट bank में ही अपना स्टेट bank में ही अपना जुड़वा लो। और साथ ही एक गलती और नहीं करना कि लोग क्या करते हैं ना, नेट पे सर्च करते हैं कि swift code of this bank, ठीक ना, जिस bank में आपका चाहिए, तो वो गलती कभी नहीं करना। उस पर क्या होगा आपका कि स्विफ्ट bank वहाँ पे हर ब्रांच का तो नहीं होता है, पर एक हेड ब्रांच का अलग-अलग होता है। आप ये समझ नहीं पाओगे कि रीजनल bank पे भी होता है या फिर एक मेन ब्रांच पे होता है। ये swift code बांटने का तरीका थोड़ा अलग टाइप का है। तो नेट पे सर्च करके swift code नहीं डालना, उससे आपका क्या दिक्कत होता है, जैसे समझो AdSense जो है ना, AdSense, वो इसका मतलब, AdSense का मतलब हुआ कि एशिया लेवल पे जो एड का काम करता है गूगल, तो वो AdSense में आता है, सिंगापुर में आता है। आपने किसी दूसरे ब्रांच का आपने swift code डाल दिया, मान लो जैसे मान लो एस बी आई का है, ठीक ना, एस बी आई का है, मेरा account दिल्ली के साकेत में है, साकेत वाले ब्रांच में है। मैंने swift code गूगल पे सर्च किया और हरियाणा किसी गुरुग्राम वाले का डाल दिया उसमें, क्योंकि वो भी दिल्ली के अंतर्गत आ गया, दिल्ली का डाल दिया। अब क्या होगा, वन मिनट, इसको थोड़ा हटा दें, ओहो हाँ, उसमें क्या होगा कि पहले वो पैसा गुरुग्राम में आपको छब्बीस से सत्ताईस तक भेज देगा, ठीक। उसके बाद छब्बीस से सत्ताईस के बाद इस swift code में आपका bank account तो नहीं मिलेगा, क्योंकि उसके ब्रांच में आपका account है नहीं। तब फिर वो जब दूसरे टाइम ऑडिट करेगा ना, वो ऑडिट तीन महीने में एक बार होता है, तो आपका पैसा समझ लो लगभग तीन महीने के लिए अटक जाएगा। तो ऐसी गलती कभी नहीं करना।
और हमेशा बैंक ब्रांच में जाओ, swift code के लिए एक दिन में ना दे, दो दिन में ना दे, पर उसको कहो कि भाई प्रोवाइड हमको करवा दो, करवा देता है। एसबीआई का थोड़ा अच्छा देखे हमको करवा दिया। तो आप लोग भी वही ट्राई करना, सही जेनुअन चीज़ करना, तब आसानी से पहुंच पाओगे। नहीं तो जानते हो ना, एक तो कम पैसा आता है, उसमें भी अगर आपको तीन चार महीने लेट करवा देना तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा, आपको करने में थोड़ा ही मज़ा नहीं आएगा यूट्यूब बनाने में वीडियो, क्योंकि पैसा ही नहीं आएगा तो। तो इसीलिए एस बी आई को प्रायोरिटी देना, पैसा भी आपका कम कटेगा। चलो वीडियो को एंड करते हैं, जो समझाना चाह रहे थे वो आप लोग समझ गए होंगे। वीडियो को एंड करते हैं। कहीं भी कोई दिक्कत हो ना, जैसे ये कुछ चार से पाँच बच्चे कमेंट किए थे तो उसके लिए मैं ये वीडियो बना था। आपको भी कहीं कुछ भी चीज़ से रिगार्डिंग दिक्कत हो ना, अगर मुझे उसके बारे में पता होगा तो मैं वो आपको डेफिनेटली बताऊंगा, आपको दिक्कत नहीं होगी उसमें। तो चलिए सेशन को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।